आपका मैंने सुना।
जी।
वो सुनते ही मेरे मन में आया कि आप कितनी नेगेटिविटी में चले गए कि आपने बजरंग बाण सुना और एक हफ्ते बाद आपको इंजरी हो गई।
दोस्तों अगर आप ये जानना चाहते हो कि Vizard Ai का इस्तेमाल कैसे करें या फिर कहो कि लॉन्ग वीडियो को शॉर्ट वीडियो में कैसे कन्वर्ट करें, तो ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए है, क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद आपको पता चल जाएगा कि Vizard Ai का इस्तेमाल कैसे करें या फिर ये कहो कि लॉन्ग वीडियो को शॉर्ट वीडियो में चुटकियों में कन्वर्ट कैसे करें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले आपको आना है क्रोम में एंड यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है Vizard Ai। जैसे ही आप सर्च करोगे तो आपके पास ये वेबसाइट दिखेगा, आपको सिंपली इसे ओपन कर लेना है। देखो भाई, जो हम यहाँ पर बता रहे हैं वीडियो थोड़ा स्लो हो सकता है, तो हो सके तो आप वीडियो की स्पीड को थोड़ा फास्ट कर दो, 1.25x पे देखो। तो चलिए हम आगे प्रोसेस को जारी रखते हैं। एंड दोस्तों Vizard Ai का होम पेज कुछ इस प्रकार का दिखता है। चलिए अब मैं यहाँ पर आपको बताता हूँ कि आप लोग कैसे इस एआई से लॉन्ग वीडियो को शॉर्ट वीडियो में कन्वर्ट कर सकते हो। तो उसके लिए सबसे पहले आपको चलना है यूट्यूब पे। यूट्यूब पे आने के बाद आपको यहाँ पर सर्च कर लेना है हिंदी पॉडकास्ट। आपको जिस भी चैनल का वीडियो कॉपी करना है उसका कॉपी कर सकते हो, बस आपको क्रेडिट देना होगा ताकि आपको फ्यूचर में कोई दिक्कत ना हो और आप कुछ उटपटांग चीज़ें नहीं बना देना यार और अपने चैनल पर अपलोड नहीं कर देना। कैसे करना है चलिए मैं आप लोगों को सब कुछ बताऊंगा ताकि आपको कभी कॉपीराइट स्ट्राइक वगैरह का झमेला ना हो। तो उसके लिए आपको यहाँ पर सबसे पहले YouTube पे सर्च करना है हिंदी पॉडकास्ट और यहाँ पर सर्च करने के बाद आपको जिस भी चैनल का कॉपी करना है आप उस चैनल का ले सकते हो। जैसे हमने यहाँ पर हिंदी पॉडकास्ट सर्च करी है तो यहाँ पर मेरे पास आया है रणवीर
घर में चले गए। सनातन ने अपना हक मांग लिया तो बुरा हो गया।
ऐसी बातों की वजह से भारत अलग है दुनिया से।
रणवीर अलवाड़िया का, मतलब इसका टीआरएस हिंदी चैनल जो है ये है।
है बजरंग बाण। कुछ लोग कहते हैं अपने घर में चले गए।
इसके ऊपर एक बहुत बड़ी पॉडकास्ट वीडियो
सनातन ने अपना हक मांग लिया तो बुरा हो गया।
ऐसी बातों की वजह से भारत अलग है दुनिया से।
अभी अपलोड हुई है। मैं इसी पॉडकास्ट वीडियो से कुछ शॉर्ट्स क्लिप को डाउनलोड करूंगा।
है बजरंग बाण। कुछ लोग कहते हैं नहीं, इसमें शपथ दी गई है हनुमान जी को।
तो उसके लिए सिंपली आपको यहाँ पर इस थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर शेयर के ऊपर क्लिक करके इस लिंक को कॉपी कर लेना है।
आप हनुमाष्टकम पढ़ लीजिए, उसमें क्या।
और आप तो बहुत ही एक्सपर्ट होंगे, आप मोबाइल में भी इसको बहुत आसानी से कॉपी कर सकते हो किसी भी वीडियो का लिंक। आपको फिर से Vizard Ai में आना है और उसके बाद यहाँ पर इस बॉक्स में उसे पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद आपको यहाँ पर गेट क्लिप्स के ऊपर क्लिक कर देना है। लेकिन एक बात ध्यान रहे, अगर आपने अकाउंट नहीं बनाया होगा तो आपको वीडियो डाउनलोड करने के दौरान अकाउंट बनाने के लिए कहा जा सकता है। तो चलिए अब हम यहाँ पर गेट क्लिप्स के ऊपर क्लिक कर देते हैं।
अब दोस्तों आपके पास कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर इस वीडियो का लैंग्वेज हिंदी है तो यहाँ पर ऑटोमेटिक ही हिंदी यहाँ पर सेलेक्ट हो गया है। अगर आप लोग इंग्लिश वीडियो को शॉर्ट में कन्वर्ट करना चाहते हो तो आप इसके ऊपर क्लिक करके इंग्लिश भी सेलेक्ट कर सकते हो। लेकिन हम जो मेजोरिटी है इंडिया में सबसे ज़्यादा लोग जो शॉर्ट्स देख रहे हैं वो हिंदी कंटेंट देखते हैं। अगर आप इंग्लिश पे काम करते हो तो वो पूरे वर्ल्ड में चलता है, तो आपका वीडियो वायरल होने का चांस और अधिक हो जाता है। लेकिन अभी पहले आप हिंदी चैनल के ऊपर ही वर्क करो ताकि आपको चीज़ें समझ में आसानी से आए और आप अपने चैनल को ग्रो जल्द कर पाओ। तो उसके लिए अब यहाँ पर सिंपली नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर देख सकते हो ऑटो सेलेक्ट है, आप वीडियो की ड्यूरेशन को सेलेक्ट कर सकते हो, तीस सेकेंड का रखना चाहते हो, तीस साठ सेकेंड का रखना चाहते हो, जो भी रखना चाहते हो आप अपने हिसाब से रख सकते हो भाई। आप यहाँ पर ऑटो भी रख सकते हो। ऑटो रखने के बाद होता यह है कि जहाँ पर वेस्ट सीन होता है वो खुद ये कैप्चर कर लेता है, तो आपको भी ऑटो ही रखना है ताकि आपका वीडियो जो है अच्छा बने। अब यहाँ पर सिंपली नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। दोस्तों आप अभी यहाँ पर देख सकते हो video will be achieved in 24 hour, sign up now to save your project. मतलब कह रहा है कि आपका जो वीडियो रेडी होगा उसे सेव करने के लिए आप पहले यहाँ पर साइन अप कर लीजिए ताकि आपका वीडियो जो बनेगा वो सेव हो जाए, आपका डिलीट ना हो। और आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पर 24 आवर सिर्फ देखने के लिए है। यहाँ पर अभी देख सकते हो दो वीडियो यहाँ पर मेरा बन के रेडी हो गया है और इस वीडियो से मेरा नौ वीडियो बन के रेडी होगा। तो अब यहाँ पर जब तक ये वीडियो बन रहा है तब तक हम यहाँ पर अकाउंट बना लेते हैं। अकाउंट बनाने के लिए आप साइन अप टू सेव के ऊपर क्लिक कर सकते हो या फिर आप यहाँ पर साइन अप के ऊपर भी क्लिक कर सकते हो। तो सिंपली हम यहाँ पर साइन अप टू सेव के ऊपर क्लिक कर देते हैं। एंड उसके बाद आप यहाँ पर अपना ईमेल आईडी डाल करके फर्स्ट नेम और लास्ट नेम डाल करके अपना पासवर्ड सेलेक्ट कर सकते हो या फिर डायल कर सकते हो, या फिर आपको सबसे आसान होगा साइन अप विथ गूगल के ऊपर क्लिक करके अकाउंट तुरंत बना लो। तो हम सिंपली यहाँ पर साइन अप विथ गूगल के ऊपर क्लिक करके अपना अकाउंट बना लेते हैं। अब यहाँ पर आपको आपका ईमेल आईडी दिख जाएगा, सिंपली उसे सेलेक्ट कर लेना है। एंड उसके बाद यहाँ पर आपको कंफर्म के ऊपर क्लिक कर देना है। अकाउंट बनाने के बाद आपको कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखेगा। दोस्तों ये Vizard Ai का होम पेज है। यहाँ पर जो मैंने अभी वीडियो बनाया हुआ था वो आपको कहाँ दिखेगा, यहाँ पर देख सकते हो। सिंपली आपको यहाँ पर प्रोजेक्ट्स में आ जाने हैं। जैसे ही आप प्रोजेक्ट्स के ऊपर क्लिक करोगे तो आपके पास कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा और यहाँ पर आपको वो सभी प्रोजेक्ट दिख जाएगा जिसके ऊपर आपने काम किया है। तो अभी आप लोग यहाँ पर देख सकते हो मेरा कुछ प्रोजेक्ट एक्सपायर हो चुका है, मैंने बहुत पहले इसके ऊपर ट्राई किया हुआ था वीडियो बनाने का।
तो बना भी लिया था सक्सेसफुली, लेकिन यहाँ पर देख सकते हो अभी ये एक्सपायर्ड हो चुका है, मतलब कुछ दिनों तक रहता है। जैसे अभी आप लोग यहाँ पर देख सकते हो जो वीडियो मैं यहाँ पर बना रहा हूँ वो एक्सपायर इन सेवन डेज, मतलब सात दिन में ये वीडियो यहाँ से एक्सपायर होकर के हट जाएगा। तो अब यहाँ पर क्या करना है, जो आपने अभी वीडियो बनाया हुआ था, जो मैंने अभी यहाँ पर वीडियो अपलोड किया हुआ था लिंक, उससे उसका शॉर्ट्स पाने के लिए आपको व्यू क्लिप्स के ऊपर क्लिक कर देना है। अभी आप लोग यहाँ पर देख सकते हो polishing and creating clips, पांच वीडियो मेरा यहाँ पर बन के रेडी हो गया, चार वीडियो और बनना बाकी है। मैंने थोड़ा लंबा वीडियो यहाँ पर अपलोड कर दिया है, जिस कारण से ये थोड़ा ज़्यादा टाइम ले रहा है। आपको आधे घंटे की वीडियो अपलोड करना है ताकि आपको जल्दी मिल जाए वीडियो। यहाँ पर देख सकते हो मेरा छठा वीडियो भी कंप्लीट हो चुका है, तो सातवां वीडियो भी कंप्लीट हो चुका है। गजब, यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों वीडियो बन के रेडी हो चुका है। तो चलिए अब हम यहाँ पर इसको एडिट करने के लिए आपको सिखाते हैं कि आप लोग यहाँ पर कैसे इसे एडिट करके डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पर आप अभी देख सकते हो कि एक वीडियो जो बना है सबसे ऊपर में 18 सेकेंड का है, एक मिनट 9 सेकेंड का है, 16 सेकेंड का है, 13 सेकेंड का है, 13 सेकेंड, 17 सेकेंड। ये मतलब ऑटो में मैंने वहाँ पर रखा हुआ था, जिस कारण से यहाँ पर कुछ वीडियो एक मिनट से कम और आधे मिनट से भी कम की वीडियो यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया है और एक मिनट से ज़्यादा ड्यूरेशन की भी वीडियो यहाँ पर सेलेक्ट हो चुकी है। तो अब यहाँ पर एडिट करने के दौरान जो वीडियो एक मिनट से लंबी है उसे कट करके आप हटा सकते हो। सिंपली आपको पहले वीडियो चला करके देख लेनी है कि आपको कौन सा वीडियो पसंद यहाँ पर आ रहा है, मतलब आपको कौन सा शॉर्ट्स पसंद आ रहा है। तो उसके लिए आपको सिंपली यहाँ पर प्ले वाले आइकन के ऊपर क्लिक कर देना है।
राम राम राम, सदा राम रामेति रामामृतंते, हनुमान जी का स्वभाव।
जी। जी।
सदा राम मानंद निष्कंद कंदम नमंतम पिबंतम हसंतम सुजंतम हनुमंत राम मंतर भजंतम नितांतम।
देखो ये पहला वीडियो था, अब यहाँ पर आपको हम दूसरा वीडियो चला करके दिखा देते हैं।
बजरंग बाण की मदद ली थी मैंने।
प्रभु जी आप 24 घंटे बजरंग बाण पढ़िए। किसी ने तो आपके पॉडकास्ट में ये भी कहा कि हनुमान चालीसा रोज नहीं पढ़ना चाहिए, सब कुछ बंद करवा दो। उन्हें किसने इजाजत दी गुलों से बात करने की? एक शायर का शेर है
अब चलिए हम यहाँ पर ये शॉर्ट्स मेरे को बहुत पसंद आया है, आप यहाँ पर किसी और को भी चला करके देख सकते हो। हालांकि ये शॉर्ट्स बहुत लंबी है, चलिए हम एक छोटा शॉर्ट्स को ही सेलेक्ट करते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हो ये 24 सेकेंड्स का शॉर्ट है, हम इसको सेलेक्ट कर लेते हैं और इसे सेलेक्ट करने के बाद हम सिंपली इसे एडिट करेंगे। उससे पहले हम इस वीडियो को भी चला करके देख लेते हैं।
आपका, मैंने सुना, वो सुनते ही मेरे मन में आया कि आप कितनी नेगेटिविटी में चले गए।
जी।
कि आपने बजरंग बाण सुना और एक हफ्ते बाद आपको इंजरी हो गई, बड़ी गंदी वाली कोई आपकी वो पुरानी जाग गई।
तो जो भी शॉर्ट्स यहाँ पर बन के रेडी हुआ है हम इसे एडिट करेंगे। तो एडिट करने के लिए सिंपल यहाँ पर ये जो एडिट का आइकन दिख रहा है, मतलब लिखा हुआ दिख रहा है, सिंपली आपको इसके ऊपर क्लिक कर लेना है। और अगर यहीं से आपको ये वीडियो पसंद आ चुकी है तो आप सिंपली यहाँ से एक्सपोर्ट कर सकते हो। लेकिन मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे फास्ट एक्सपोर्ट कर सकते हो। तो उसके लिए भाई वीडियो को लाइक कर दो। अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है ना, तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक कर दो। और अब हम आपको बताएंगे यहाँ पर एडिट कैसे करना है वीडियो को, मतलब जैसे अगर इसका फॉन्ट वगैरह चेंज करना है तो आप कैसे कर सकते हो। तो सिंपली यहाँ पर आपको एडिट के ऊपर क्लिक कर देना है। एंड दोस्तों जैसे ही आप एडिट के ऊपर क्लिक करोगे तो आपके पास कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखेगा। यहाँ पर आपको कुछ सजेशन भी देगा कि आपको यहाँ पर इसे यूज कैसे करना है। जैसे यहाँ पर अभी आप देख सकते हो एक पॉपअप में हमको यहाँ पर दिख रहा है कि कैसे इसे सेलेक्ट करके डिलीट करना है किसी भी वर्ड को। एंड यहाँ पर आपको सजेशन लेते रहने के लिए आपको नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाना है। आपको सारा सजेशन दे देगा कि आपको कहाँ से क्या करना है। चलिए अब हम यहाँ पर इसे नेक्स्ट कर देते हैं एंड डन के ऊपर क्लिक कर देते हैं। डन के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको फिर से फिनिश के ऊपर क्लिक कर देना है। फिनिश के ऊपर क्लिक करने के बाद फिर से यहाँ पर हम इसे चला करके देखते हैं कि वीडियो आखिर चलती कैसे है।
आपका मैंने सुना, वो सुनते ही मेरे मन में आया कि आप कितनी नेगेटिव।
जी।
वीडियो बहुत अच्छी चल रही है। चलिए अब हम यहाँ पर कुछ एडिट करते हैं। जैसे मैं यहाँ पर जब इसके ऊपर क्लिक किया तो यहाँ पर देख सकते हो बहुत सारे ऑप्शन आ गए सबटाइटल को लेकर। आपको यहाँ पर कौन सा फॉन्ट चाहिए, कैसा क्या चाहिए, तो मेरे को ये फॉन्ट अच्छा लग रहा है तो हम इसके ऊपर क्लिक कर देते हैं। तो अभी आप लोग यहाँ पर देख सकते हो किस प्रकार से यहाँ पर चेंज हो चुका है, यार गजब। तो मेरा ये जो सबटाइटल था वो अच्छे तरीके से फिक्स हो चुका है। अगर आपको यहाँ पर नहीं रखना है, इसको थोड़ा नीचे करना है तो आप इस प्रकार से इसे नीचे भी कर सकते हो। लेकिन YouTube पर जब आप अपलोड करोगे तो आपका यहाँ पर टाइटल दिखेगा और आपका सबटाइटल अच्छे से नहीं दिखेगा। तो आप इसे थोड़ा ऊपर ही रखने रहने दें तो आपका वीडियो वेस्ट रहेगा, मतलब आपका सबटाइटल जो है वेस्ट दिखेगा। चलिए अगर आप लोगों को ये सबटाइटल पसंद नहीं है तो आप यहाँ से कोई और भी सेलेक्ट कर सकते हो। मेरे को तो फिलहाल यही पसंद है और यहाँ पर ये भी मेरे को पसंद है। तो अभी हम यहाँ पर सिंपली इसको क्लिक करके देखते हैं। देख लो, अब इसे हम चला करके देखते हैं पहले,
बजरंग बाण सुना और एक हफ्ते बाद आपको इंजरी हो गई, बड़ी गंदी।
लेकिन नहीं, ये कुछ खास मेरे को नहीं लग रहा है। तो हम यहाँ पर सिंपली इसी को सेलेक्ट कर देते हैं। यहाँ पर देख सकते हो। और दोस्तों अगर आप पिक्सल लैब वगैरह इमेज वगैरह बनाते हो, थंबनेल वगैरह, तो आपको ये सभी सेटिंग अच्छे से ही आता होगा। जैसे हम यहाँ पर इसे सेलेक्ट कर देते हैं, इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो अभी देख सकते हो ये थोड़ा टेढ़ा हो जाएगा। तो ये सब एक नॉर्मल बात हुआ, जब आप इसे यूज करोगे तो आपको अच्छे से सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी।
मेन चीज़ जो होती है वो होती है आप यहाँ पर अकाउंट कैसे बनाओगे, एडिट कैसे करना है। फर्स्ट टाइम जब कोई भी यूज करता है ना तो उसको थोड़ा बोरिंग सा फील होता है, मतलब अच्छा नहीं लगता है। तो मैं आपको क्लैरिटी के लिए बता दिया हूँ सब कुछ। एंड दोस्तों अगर आपको इस सबटाइटल का कलर वगैरह अच्छा नहीं लग रहा है तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। जैसे स्ट्रोक कलर जो साइड में है वो कैसा है, ब्लैक है, और शैडो कलर, शैडो मतलब ये जो धुंधला धुंधला नीचे दिख रहा है वो आप समझते हैं वो भी ब्लैक है। तो यहाँ पर आप इसे चेंज कर सकते हो इसके ऊपर क्लिक करके। यहाँ पर देख सकते हो अपने हिसाब से इसे सेलेक्ट कर सकते हो। तो हम इसे ब्लैक ही रहने देते हैं, मतलब अच्छा है। चलिए अब हम यहाँ पर इसे एक्सपर्ट करते हैं। तो एक्सपर्ट करने के लिए सिंपली यहाँ पर आपको एक्सपर्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। एक्सपर्ट के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर 1080 पिक्सल यानी एचडी में अगर आप यहाँ से वीडियो डाउनलोड करना चाहते हो तो आपको इसका प्रो प्लान लेना पड़ेगा। लेकिन प्रो प्लान क्यों लोगे भाई, अभी जब तक आपका चैनल मोनेटाइज नहीं होता है तब तक आप एचडी में वीडियो बनाओ ही मत। यहाँ पर आप इसे सेलेक्ट कर दो एंड उसके बाद एक्सपर्ट के ऊपर क्लिक कर दो। लेकिन यहाँ पर आपको दिख रहा होगा vizard dot A I logo आएगा, मतलब expert with include a Vizard dot A I watermark, upgrade to remove it. मतलब आप इसे हटाना चाहते हैं तो आप इसका प्रो प्लान खरीदो भाई। तो आप उसको कैसे हटा सकते हो वो भी मैं आपको बताऊंगा, आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। चलिए अब हम सिंपली यहाँ पर एक्सपोर्ट के ऊपर क्लिक कर देते हैं। वीडियो यहाँ पर एक्सपोर्ट हो रहा है तो उसे देखने के लिए सिंपली आपको यहाँ पर व्यू के ऊपर क्लिक कर देना है। दोस्तों अभी आप लोग यहाँ पर देख सकते हो वीडियो एक्सपोर्ट हो चुके हैं, लेकिन उसके बाद फिर से आपको यहाँ पर डाउनलोड के ऊपर क्लिक करना होगा, तब जाकर के आपका वीडियो पूर्ण रूप से डाउनलोड होकर के आपके मोबाइल के फाइल में जाकर सेव हो जाएगा। तो उसके लिए सिंपली डाउनलोड के ऊपर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप डाउनलोड के ऊपर क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर आपका वीडियो डाउनलोड होता हुआ दिखाई दे देगा। यहाँ पर देख सकते हो चौदह सेकंड बाद मेरा वीडियो पूर्ण रूप से डाउनलोड हो जाएगा। तो चलिए वीडियो हो चुकी है डाउनलोड, इसे चला करके आपके सामने देखते हैं।
जी।
वो सुनते ही मेरे मन में आया कि आप कितनी नेगेटिविटी में चले गए कि आपने बजरंग बाण सुना और एक हफ्ते बाद आपको इंजरी हो गई, बड़ी गंदी वाली कोई आपकी।
तो देखा दोस्तों रिजल्ट काफ़ी खतरनाक है, मतलब बहुत आसानी से आप इसे मोबाइल में भी यूज कर सकते हो। आपको सिर्फ यहाँ पर एक चीज़ की दिक्कत का सामना करना पड़ेगा, vizard dot A I लोगो का। भाई कमेंट नहीं करना कि लोगो कैसे हटाएं, क्योंकि मैं अभी बताऊंगा आपको लोगो कैसे हटाना है। तो उसके लिए सिंपली आपको यहाँ पर किसी भी एडिटिंग सॉफ्टवेयर में चले जाना है। तो हम सिंपली यूज करते हैं फिल्मोरा का। तो फिल्मोरा अभी हम ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको न्यू प्रोजेक्ट पे आना है एंड उसके बाद यहाँ पर आपको एंड दोस्तों अपनी फाइल इंपोर्ट करो और उसके बाद उस जगह पे मतलब जहाँ पे लोगो है वहाँ पर अपने चैनल का नेम या लोगो लगा करके उसे ढक दो। मैं बस यही कहना चाहूँगा, हमारे चैनल के एवरेज मतलब सभी वीडियो की जो ड्यूरेशन होती है वो लगभग पंद्रह मिनट के अंदर होती है, तो उससे ये वीडियो लंबी हो चुकी है, तो इसलिए मैंने उस पार्ट, पार्ट को यहाँ पर कट करके मैं यहाँ पर आपको सिंपली बता दिया हूँ कि आपको क्या करना है। तो दोस्तों चलिए अब मैं आपको आगे बताता हूँ कि आपको कैसे क्रेडिट देना है आपके वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। डिस्क्रिप्शन के सबसे निचले सतह पर आपको लिखना है वीडियो क्रेडिट एंड उसके बगल में उस वीडियो का लिंक पेस्ट कर देना है जिस वीडियो को आपने शॉर्ट वीडियो में कन्वर्ट किया हुआ था। और उसके बाद आपको कभी कॉपीराइट स्ट्राइक का झंझट नहीं रहेगा, कभी आपको नहीं आएगा। जो बदमाश बंदा होगा, जो आपको पसंद नहीं करता होगा या फिर आप उसके खिलाफ कुछ वीडियो अपलोड कर दीजिएगा तभी आपको कोई कॉपीराइट स्ट्राइक दे सकता है, वरना आपको कॉपीराइट स्ट्राइक नहीं देगा।
तो दोस्तों।
तो अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ यार इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।